कैसे आप लोग करियेटे से हैं आपका बहुत बहुत श्वागत है मेरा अनम धरम और आप देखरों मेरा चानल करियेटा जो तुस फास्ट आप जानल को देखने हैं सब्सक्राइब कर ले और पेल आइकन को जोरू प्रेस करें ताकि नए वीडियो के नोटिफिकेशन उनलों हैं क्योंकि जितना आप हाईयर लेवल पर जाओगे आपकी लाइक में पैक इसी उतने हाईयर बढ़ते जाएंगे तो एमटेक अगर आप करना जो लोग चाहते हैं सबसे पहली बात एमटेक करने के लिए बहुत सारी यूणिवरस्टीज हैं तो सबसे पहले आपको ध्यान देना हुआ कि कौन से यूणिवरस्टी है यह नहीं कि आप किसी भी यूणिवरस्टी से जाके एमटेक कर लो IIT भी MTEK करवाता है और NIT भी MTEK करवाते है तो बहुत सारे जम्हों में है कि आप MTEK कर सकते हो और MTEK करने के बाद आपकी जो package है वो BTEK से अगर IIT से हो 20 लाग की package हो तो 40 लाग में भी convert हो सकती है State level के भी इचेनियर्स होते हैं भी MTEK कर सकते हैं जरूरी नहीं है वो criteria चाहे वो IIT वाले हो चाहे State level वाले हो सबके लिए सीम रखी जाती है MTEK का इंटर्स exam जो होता है MTEK अगर आप IIT से करते हो तो सबसे पहला benefit हो होता है अगर आप industry में जातना चाहते हो साथ साल से यह रूल अपलाई हुआ पहले ऐसा नहीं था BTEK करके BTEK में पढ़ा सकते हैं लेकिन अभी BTEK करके BTEK में पढ़ना आपसान नहीं रहा BTEK के लिए MTEK होना जरूरी हो चाहें वो कहीं से आप करो तो MTEK सही जगह से और सही direction में आप करोगी तो बहुत अच्छा होगा Teaching के अलावा मैंने बता है Research में इंडस्ट्री में जा सकते हो बड़ी-बड़ी IT sectors में भी जा सकते हो उसमें आपकी branch जो हो थी उस branch के recording जा सकते हो मतलब जो आपका knowledge होगा न वो बहुत upper level पे होता है और MTEK अगर किसी एरे गरे University से आपने कर लिया practical नहीं किया अपने आपको upgrade नहीं किया तो वो कहीं ने कहीं बेकार है समझो तो सही तरीके से सही direction में किया के MTEK हमेसा helpful होता हो और MTEK के लिए आपको gate के थूभी MTEK करने जा सकते हो और वहाँ पे भी बहुत अच्छी खासी आपको universities मिल सकती है अच्छे खासे number लेकर आओगे तो gate के थूभी आपकी अच्छी खासी university में एड़िसन हो सकता है और वहाँ से अपने career को एक अच्छा अच्छी खासा moment आप दे सकते हो जो private engineering college में professor होते हैं वहाँ पे भी 20-25 लाग की package दी जाती है जो professors की मैं बात कर रहा हूँ जो higher level के professors होते हैं MTEK के और बड़ी-बड़ी universities की नाम कर लें इंडिया में जैसे सार्दा युनिवस्टी है इसके और अमेडि युनिवस्टी है दैनी युनिवस्टी में भी बहुत सारे इंस्ट्रिक जो बहुत higher level के package देते हैं MTEK वा लोगो तो वहाँ पे आपको decide करना है कि कैसे आपको growth करना है MTEK करने के बाद सबसे पहले एक बात और मैं बताना चाहता हूँ कि MTEK करने में आप लोग जल्दबाजी मत करिए बहुत सारे लोग देखते हैं एक बार इंटरेंस दिये निकला तो किसी भी college में एंटिशन लिए प्लीज ऐसा मत करो सेम BTEK की तरह है या रखने लाइफ क्यों करब करना MTEK करने के बहुत सारे benefit है अगर आप government professional बन गए BTEK में पढ़ाने के लिए तो भी सोचो कितने अच्छे फायदे है government college बहुत सारे engineering के है आप IIT में भी पढ़ा सकते हो उसके बाद आप IIT में भी पढ़ा सकते हो state level game journaling में भी पढ़ा सकते हो prime उसके बाद polytechnic में भी पढ़ा सकते हो मतलब option भर्मार है MTEK करने के बाद आपको ज़रूरत है चीजों को समझने के MTEK करने के बाद अपनी coaching institute भी चला सकते हो चाहे वो IT का preparation हो चाहे वो other competitive exam का preparation हो तो फायदे ही फायदे है मतलब कि अगर आप सही तरीके से करते हो MTEK तो बहुत जाते फायदे हैं और इसको एक चीज और मैं बताता हूँ MTEK जो लोग कर ले रहे न एक तो number of people बहुत कम है MTEK में बहुत सारे लोग नहीं है क्योंकि BTEK के बाद ही मेरी ख्याल से 80% लोग तो back out कर जाते हैं कि नहीं मुझे MTEK करना 20% में जो mood बनाते हैं 10-15% लोग MTEK करने जाते हैं तो उसमें decision लेना होता है कि मतलब कहा से करे कैसे ना करे तो finally आपको 10% लोग pass out होते हैं वही 10% लोग अच्छे इंजिनियर जाते हैं फैकलेटीज बनते हैं हमें पढ़ाते हैं और हमें educate करते हैं हम अपना knowledge share करते हैं और उसके बाद एक अच्छा इंजिनियर बनाते हैं तो दोस्तो इस वीडियो बनाने का एकी मत सकता है कि आप लोग MTA के बारे में जान जाएं और करने के बाद क्या हाँ जा सकते हैं ये फायद है हम इस वीडियो में आपको बताना चाहते हैं उमीद दोस्तो इस वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो को like, share, comment करने ना भूले थेंक्यू, जेट, नमस्क्राव दोस्तो